हेलो फ्रेंट्स माई नेम इस पायर जाकर आज हम पढ़िंग एक्सराइज 13.1 का कोश्चिन नमबर 9 आये स्टाट करते हैं सुदिए कोश्चिन नमबर 9 हमारा आ वोल्डन आटिक्स वास्मेट बाई आ आउट आ हैमिस्पियर फॉम इच एंड ऑफ आ सॉलिट स्लेंडर एज शो इन दा हाइट ऑफ दा स्लेंडर इस 10 सेंटी मीटर एंड इट बेस इस ऑफ रेडियस 3.5 सेंटी मीटर फाइंड दा टोर्डोल सर्फेस एरिया अफ दा आटिक्स एक क्यूब है उक उसके पर एक हैमिस्पियर बना हुआ है ओके थोड़ा से यह इतम टैट से आएगा ओके हैमिस्पियर कुछ ऐसा अब इसकी जो यह रेडियस दिया गया है यह 3.5 सेंटी मीटर दिया गया है और जो हाइट दी गई है यह हमें 10 सेंटी मीटर दी गई है ओके आपको टोटल सर्फेस एरिया फाइंड करना तो कैसे फाइंड करेंगे रेडियस सब चीजा आप पासे है तो टोटल सर्फेस एरिया का हम फॉर्म लागा देंगे तो 2 πाई-R h plus में 4 πाई-R का square भूल जाएगी तो 2 जब 4 एक तक 2 πाई-R का बार्डे लेंगे bracket में कर दींगे h plus में 2r bracket close यह हो जाएगा तो 2 multiply by 22 ¿ by 3.5 हो जाएगा bracket में height हमारी 10 है plus में 2 multiply में 3.5 हो जाएगा यहाँ तक हाय समझ में आप आने 7 हो गाएगा इस पॉइंट कटाएंगे तो नहीं चाहिएगा 10 क्योंकि पॉइंट के बाद 1 0 तो 7 मजे 7, 7 5 जा 14 और इसको इससे मंटिप्लाइ करेंगे क्या जाएगा हमारा देखिए इसको इससे मंटिप्लाइ क्या तो क्या एगा हमारा 10 10 मंटिप्लाइ बाइ 22 अपन में 10 10 से 10 कट गया अंदर ए 12 को मल्टिप्लाइ 3.5 से करेंगे तो क्या एगा 3.5 मल्टिप्लाइ बाद 2 3.5 मल्टिप्लाइ बाद 2 2 5 सा 10 2 7 सा 2 3 जा 6 1 7 मेंस 7 आएगा तो मल्टिप्लाइ करके 7 आगा या जाएगा 17 10 प्लस 17 आजाएगा 22 यहां पर बचाएगा 22 मल्टिप्लाइ बाद 7 कर दिंगे तो मल्टिप्लाइ करते हैं 22 को हम 7 से 7 2 7 14 7 2 जा 14 और 1 15 देखिए 7 2 जा 14 का 4 कैरे बाद यहां पर 7 2 जा 14 14 और 1 15 हो जाएगा ओके 17 आएगा यहां पर बंटिकलाई 1 2 जा 2 1 2 जा 2 4 5 6 7 और 3 यहां जाएगा में 3 70 4 आएगा ओके इस वस्कूशन नबर 9 एक्सराइस 13.1 थैंक्स